सिरी सत्य नारायड की हम कथा सुनाते हैं सत्य रूप में सिरी हरिया पूजे जाते हैं हम कथा सुनाते हैं शिरी सत्य नारायण की हम कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं सत्य रूप में सिरी हरियाँ पूजे जाते हैं, हम कथा सुनाते हैं श्री सत्नारायन पूजा ये विश्नु रूप है दूजा शौन का दीर सी एक समय थे भ्रमण पे निकले नैमी शारण में आके महर सी सूत मिले महर सी सूत बड़े थे भगतों वेदों के ग्याता पूछता जो कोई प्रस्न उनसे हल भी मिल जाता सौन का दीर सियों की ये हुई जानने की एक्छा संसारिक और सुख सम्रिधी का उपाए है क्या ऐसा उपाए हेर सिवर कुछ हमको बत लाएं जाकर के पर लोक में मानो लक्षे को पाएं महर सिशूत सोन का दीरिश को बताते हैं पावन कथा सुनाते हैं सत्य रूप में सिरी हरी यहां पूजे जाते हैं हम कथा सुनाते हैं श्री सत्य नारायन पूजा ये विश्नो रूप है रूजा श्री सत्य नारायन पूजा ये विश्नो रूप है रूजा एक बार नारद मुनेम रित्यों लोक में आये थे देख प्राडियों के कश्टों को बड़े दुख पाए थे श्री हरी के पास में आके ये ही प्रश्न पूजा शांसारिक कश्टों से मुक्ती का उपाय है क्या श्री हरी ने नारद मुमि को फिर ये बत लाया सत्य नारायन पृत कथा का महात्म समझाया सत्य नारा यडवरत का जो मानो करता है पालन क्लेश मुक्त रहता है मुनिवर उसका तो जीवन लोक और पर लोक सुधर दोनों ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सत्य रूप में सिरी हरियाँ पूजे जाते हैं हम कथा सुनाते है श्री सत्य नारायन पूजा ये विश्नु रूप है दूजा श्री सत्य नारायन पूजा ये विश्नु रूप है दूजा लगे पूछने नारद मुनी सिवरत की विधी है क्या और वरत करने से भगवन कैसा फल मिलता सिरी हरी नारद मुनी को लगे है ये कहने पूर सत्धा भाव करके व्यक्ति अपने मन में कर असना नादि स्री हरी का ध्यान लगाना चाहिए निराहार रह पूरे दिन ना कुछ भी खाना चाहिए गाए का गोबर लेकर करे पूजा स्थन लिपाई बना अलपना पूजा के लिए जाए चाओं की बिछाई पूरी विधियब नारद जी हम तुम्हें बताते हैं पावन कथा सुनाते हैं सत्य रूप में सिरी हरी यहां पूजे जाते हैं हम कथा सुनाते हैं श्री सत्नारायन पूजा ये विश्लू रूप है दोजा चौकी के चरो और के लेके व्रिक्ष लगाए शाली ग्राम या ठाकुर जी को फिर चौकी पे सजाए स्री गड़ेस का सबसे पहले भक्त करे आवन दस दिक पाल और पंच लोक पाल कभी गर लें ध्या सीता राम और लक्ष मन की फिर पूजा करनी चाहिए राधा राने स्री कृष्णा का फिर तो ध्यान लगाई मात लक्ष मेश्यू संकर और ब्रह्मा को धाए करके आरती सब देवों की पंचा मृत चढ़ाए ताने दक्षिणा दे सबको जो पंडित आते हैं पावन कथा सुनाते हैं सत्य रूप में सिरी हरी यहां पूजे जाते हैं हम कथा सुनाते हैं श्री सत्नारायन पूजा ये विश्णू रूप है दूजा उसके उपरांत फिरे व्रती को भोजन करना चाहिए संध्य समय में हरी भजन और किर्तन करना चाहिए सत्य आचरण करना ही इस व्रत का है आधार सिरी हरी नारायन करते अपनी कृपा अपार शोक और दुख से मुक्ती भी भगतों को मिलती अनहोनी विपदा भी उन भगतों की है टलती भाई बंधू सहित हरी का करना चाहिए पूजंग मोहमाया के टलते हैं विनाते हैं सत्य रूप में सिरी हरी यह पूजे जाते हैं हम कथा सुनाते हैं श्री सत्य नारायन पूजा यह विश्णू रूप है दूजा श्री सत्य नारायन पूजा यह विश्णू रूप है दूजा सत्य नारा यण व्रत का तुम को किया करो आलन नहीं रहोगे भूखे कभी परियाप्त मिले भोजन इतना कहकर सिरी हरी तो हो गए अंतर ध्यान बुढ़ा ब्राम्हड कहा गया यह ना वो पाया जान लगा सोचने व्रत की कल से कर दू सुब सुरुवाद इनहीं विचारों में गुजरी है उस ब्राम्हड की राथ भिक्छा मांगने गया तो उसको मिला खूब अनधन अनधन के भंडार फिर उसके भर जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सत्य रूप में सिरी हरी यहां पूजे जाते हैं हम कथा सुनाते हैं स्री सत्य नारायन पूजा ये विश्नू रूप है दूजा स्री सत्य नारायन पूजा ये विश्नू रूप है दूजा सूत जी रिसियों को जो जो कथा सुनाएं अपनी आस्थाओं निकीतों इस ब्रत में बढती जाएं एक एक था और रिसियों को वो लगे सुनाने हैं उल्का मुख राजा की कहानी लगे बताने हैं उल्का मुख नामक राजा था बड़ा ही बुद्धी मान सिरी हरी विश्नू की भक्ती में रहता था ध्यान पती व्रता उसकी पतनी थी उसका साथ निभाएं भद्र सिला नदी के टट पे दोनों है आईं सत्य नारायण व्रत वही करने लग जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सत्य रूप में सिरी हरी यहां पूजे जाते हैं हम कथा सुनाते हैं श्री सत्य नारायण पूजा ये विश्लो रूप है रूजा श्री सत्य नारायण पूजा ये विश्लो रूप है रूजा साधु नाम का एक बनिया राजा के पास है आया हाथ जोड कर राजा को उसने हैसी से जुकाया उलका मुख से साधु ने यह जान न चाहा है करते व्रत कौन सा किसका ध्यान लगाया है उलका मुख फिर साधु को ये करने लगे बठान सत्य नारायण पूजा का हम तो करते अनुष्ठा सुनकर बोला साधु के मुझे ना संतान हुई करूंग मैं भी व्रत जो इक्छा मेरी पूरी हुई फिर तो साधु अपने घर को चले ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सत्य रूप में सिरी हरी यहां पूजे जाते हैं हम कथा सुनाते हैं श्री सत्नारायन पूजा ये विश्णू रूप है दूजा अपनी पतनी को आकर फिर साधु ने बत लाया ये विश्णू रूप है दूजा सत्य नारायन व्रत का मैं तो निश्चे करकी आया फिर तो साधु की पतनी की हो गई गोद भराई एक सुन्दर सी कन्या फिर तो साधु के घर आई उसकी पतनी बोली आपने निश्चे ये किया था सत्य नारायन व्रत करो स्वामी अब देरी है क्या बोला साधू पतनी से इतनी जल्दी है क्या करनूंगा मैवत जो होगा इस कन्या का विवाओ साधू बात अपनी पतनी की टाली ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सत्य रूप में सिरी हरी यहां पूजे जाते हैं हम कथा सुनाते हैं श्री सत्नारायन पूजा ये विश्नु रूप है दूजा योक्यवर इक देख के फिर कन्या का किया विवा है भूल गया साधू बनिया फिर भी नाव्रत है किया अपने ही दामाद के संचला करने को व्यापार सत्यनारायन व्रत का लेकिन आया नहीं विचार बहुत सधने कत्रित दोनों ने मिलकर है किया एक नदी के ठट पे फिर दोनों गए है आओ चंडरे के तू नामक राजा था उस नगरी का राजा राज कोस से कोई चोर धन उनका चुरा के भागा शयनिक साधू और दामाद को पकड ही लाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सत्य रूप में सिरी हरी यह पूजे जाते हैं हम कथा सुनाते हैं श्री सत्य नारा यह पूजा यह विश्णू रूप है तूजा क्योंकि चोर राजा के धन को ले जा नहीं सका साधू और दामाद जहां थे वही पिछोड दिया सोचा सैनिक उने के चोरी नोन की होगी क्योंकि धन के पास में सोए थे ये दोनों भी पकड के सैनिक राज सभा में उनको ले आएं बोले की हम चोर पकड कर राजन है लाएं सारा ही धन चंद्रे के तूने उनका ले लिया है चोर समझ के कारा कार में बंद कर दिया है जो गलती की ना थी उसकी सजा वो पाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सत्य रूप में सिरी हरी यह पूजे जाते हैं हम कथा सुनाते हैं श्री सत्य नारायन पूजा ये विश्णू रूप है दूजा श्री सत्य नारायन पूजा ये विश्णू रूप है दूजा साधू की पतनी धी जिसका कलावती है ना सोच रही क्या पड़ा जरूरी इन दोनों को का बीत गए कई वर से लोट कर अब तक ना आये जैसे जैसे दिन बीते उसका तो जी घब राए सिरी हरी विश्णू से उसने फिर की है विंती सत्य नारायन पूजा करूँ जो लोट के आये पती सिरी हरी फिर चंदर के तू के सपने में आये सारी बाते चंदर के तू को दी है बत लाए साधू और दामाद को चंदर के तू बुलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सत्य रूप में सिरी हरी यहां पूजे जाते हैं हम कथा सुनाते हैं श्री सत्नारायन पूजा ये विश्णू रूप है दूजा श्री सत्नारा यड़ पूजा ये विश्णू रूप है दूजा चंद्र के तूने उन दोनों से बात ये पूझी है जहां सोये थे धन भी हमारा पड़ा मिला वही है जान गया मैं तुमने ये धन नहीं चुराया है इक मापा ने आकर के सपने में बताया है साधू और दामाद का धन जितना था लोटा दिया माफि माग के चंद्र के तूने उनको विदा किया कलावती ने क्योंके स्री सत्नारायड व्रते किये सिरी हरी ने खुश होकर है पती भी लोटा दिये सत्यनारायड व्रते सभी करने लग जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सत्य रूप में सिरी हरी यहां पूजे जाते हैं हम कथा सुनाते हैं श्री सत्नारायड पूजा ये विश्लो रूप है दूजा सत्यनारायड पूजा ये विश्लो रूप है दूजा सत्यनारायड व्रत जो सत्धा भाव से करते हैं भवसागर से सिग्र भगतों वो तू तरते हैं पूरण होती हैं भगतों की सारी मनों का मना विधी विधान से जो करते हैं भगतों इसकी साधना अती सिग्र पापों से मुक्ती देने वाला हैं आई हुई बला को भी भगतों की टाला है हंस राजर लहन की स्रत्धा स्री हरी चर्नों में राज़स्ठ कुराल भी लगा रहता सत्कर्मों में फौजी सुरेस और डीयस पाल भी यही चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं सत्य रूप में सिरीहरी यहां पूजे जाते हैं हम कथा सुनाते हैं श्री सत्नारायन पूजा ले विश्नु रूप है दूजा